रोजाना एक सेब का सेवन आपको शरीर में होने वाली कई सारी परेशानियों से रोक कर रखता है। इसलिए सेब को लेकर एक कहावत बड़ी ही मशहूर है कि प्रतिदिन आहार में एक सेब शामिल करना आपको डॉक्टर से दूरी बनाए रखने के लिए काफी होता है। आज हम आपको अपने channel kidney treatment without dialysis के माध्यम से ये बताने वाले हैं कि किडनी के लिए एप्पल यानी सेब का सेवन कितना जरूरी है। अपने विषय पर आगे बात करेंगे, लेकिन इससे पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का विषय और जानते हैं Apple juice के फायदों के बारे में। Apple juice में vitamin C, vitamin B, magnesium, iron, calcium, manganese और copper के गुण मौजूद होते हैं जो आपके शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। आइए जानते हैं कि Apple juice के कुछ फायदे जो आपकी किडनी को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। एप्पल को सुपर एंटीऑक्सीडेंट का सबसे अच्छा सोर्स माना जाता है। इसमें पॉलीफेनॉल और फ्लेवोनॉइड की अच्छी मात्रा होती है जो आपके हार्ट को स्वस्थ रखने में मदद करती है। सेब के जूस में पाया जाने वाला potassium आपको हार्ट अटैक और हार्ट ब्लॉक की समस्या से बचाता है। सेब का जूस आपकी किडनी को डिटॉक्स करने का एक अच्छा और बेहतर साधन है। अगर आप इसका सेवन करते हैं तो इससे आप यूरिन संक्रमण से दूर रहते हैं। अगर बात किडनी के मरीजों की करें तो किडनी के मरीज अपने रोजाना की डाइट में सेब को जरूर शामिल कर सकते हैं, परंतु किडनी के मरीज अपनी डाइट में सेब का जूस शामिल नहीं कर सकते क्योंकि किडनी के मरीजों को अपनी डाइट में लिक्विड का खास ध्यान रखना पड़ता है। इसलिए किडनी के मरीज सिर्फ फल खा सकते हैं, वो किसी भी फल का जूस नहीं पी सकते। जो लोग अस्थमा रोग से पीड़ित हैं उन्हें भी सेब का जूस पीना काफी फायदेमंद हो सकता है। सेब के जूस में फाइटोकेमिकल्स की मौजूदगी होती है जो एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर मानी जाती है और सेब का ये प्रभाव पल्मोनरी डिजीज यानी कि आपको फेफड़ों से संबंधित रोग से बचाता है। इसके साथ ही पेट से जुड़ी परेशानी को दूर करने के लिए सेब का जूस काफी लाभदायक माना जाता है। इससे आपका पाचन तंत्र ठीक रहता है, साथ ही आपको कब्ज और पेट दर्द जैसी शिकायतें नहीं होती। सेब का सेवन आपको लिवर से जुड़ी परेशानी से दूर रखता है क्योंकि सेब का जूस आपके लीवर को डिटॉक्स करता है, जिससे आपके लिवर में मौजूद विषाक्तता और अपशिष्ट पदार्थ साफ हो जाते हैं। सेब फल के छिलके में मौजूद पैक्टिन पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है, इसलिए सेब का जूस उसके छिलके सहित बनाना काफी लाभदायक माना जाता है। सेब के जूस का नियमित सेवन आपके बढ़ते वजन को कंट्रोल करने में सहायक होता है। इससे आप मोटापे से दूर रहते हैं। सेब के जूस में फेलोट्रिन नामक पॉलीफेनॉल पाया जाता है, जिसमें कैंसर रोधी गुण मौजूद होते हैं। अगर आप अपने जीवन में सेब के जूस को शामिल करते हैं तो ये आपके शरीर में कैंसर सेल्स को बनने नहीं देता।
जिससे कि आप कैंसर जैसी गंभीर बीमारी से दूर रहते हैं। सेब के जूस का सेवन आपके ब्लड में कोलेस्ट्रॉल को बढ़ने नहीं देता, जिससे कि आपका ब्लड साफ रहता है, जो आपके बढ़ते रक्तचाप से आपको दूर रखता है। साथ ही आपकी किडनी और आपका हार्ट दोनों ठीक रहते हैं। सेब का जूस आपकी हड्डियों को मजबूत बनाने का काम करता है। इसके साथ ही ये आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाए रखने में भी हेल्प करता है। तो ये हैं सेब के जूस के कुछ फायदे, लेकिन ध्यान रहे किडनी के मरीज सेब के जूस का सेवन न करें, वो सिर्फ सेब का सेवन कर सकते हैं। अगर आप अपने जीवन में आयुर्वेद को शामिल करते हैं तो ये आपकी किडनी की सभी समस्याओं से आपको दूर रखता है। आयुर्वेद का इलाज पूरी तरह से प्राकृतिक है, जिसका कोई दुष्प्रभाव नहीं होता। अगर आप या आपका कोई अपना किडनी खराबी से परेशान है तो इसके लिए आप आयुर्वेदिक उपचार ले सकते हैं और इसके लिए आप कर्मा आयुर्वेदा से संपर्क कर सकते हैं। कर्मा आयुर्वेदा का आयुर्वेदिक इलाज पूरी तरह प्राकृतिक है, जिसका आपके शरीर में किसी भी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता और आपकी किडनी ठीक रहती है। इसके साथ ही इस उपचार में आपको Dialysis जैसे दर्द को भी नहीं झेलना पड़ता, नहीं आपको किडनी ट्रांसप्लांट के महंगे खर्चे को उठाना पड़ता है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कीजिए। ऐसे और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही आप अपने विचार और सुझाव हमें कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।